आपको बताना चाहेंगे इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है, हरदा में पटाखा फैक्ट्री में एक भीषण आगजनी हुई है जिसमें सात लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है, सौ से ज़्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। आपको बता दें आज सुबह जैसे ही हरदा में जिसने भी ये खौफनाक मंजर देखा, जिसने भी ये नज़ारा देखा, एक तरह से ये मान लिया कि हरदा में हाहाकार मच गया है। लगातार जिस तरह से पटाखा फैक्ट्री में एक के बाद एक ब्लास्ट हुए हैं और उसके बाद ये माना जा रहा है कि कई घरों में लोग घायल बताए जा रहे हैं। अब तक जो है सात लोगों की मौत की पुष्टि हो चुकी है, सौ से ज़्यादा लोग जो हैं फिलहाल घायल बताए जा रहे हैं और अस्पतालों में पचास से ज़्यादा घायलों का इलाज शुरू कर दिया गया है। सूत्रों की माने तो हरदा जिले के रहवासी इलाके में ये पटाखा फैक्ट्री बनी हुई थी। फिलहाल जो जानकारी मिल रही है उसके मुताबिक अवैध तरीके से जो है इस पटाखा फैक्ट्री का संचालन किया जा रहा था। वहीं दूसरी तरफ अब मध्य प्रदेश की मोहन सरकार भी सकते में आ गई है। तमाम अफसरान को जो है यहाँ पर ज़रूरी दिशा निर्देश जारी कर दिए गए हैं और पटाखा फैक्ट्री में हुए इस भीषण विस्फोट के हादसे के बाद से जो है अलर्ट जारी कर दिया गया है। आपको बता दें घायलों को समय पर इलाज मिल सके इसके लिए इंदौर और भोपाल के सरकारी अस्पतालों में अलर्ट जारी कर दिया गया है। यहाँ पर लगातार कोशिशें की जा रही हैं फायर फाइटर्स द्वारा कि तत्काल जो है स्थिति पर नियंत्रण पाया जा सके। एक तरह से बड़ा ये हादसा बताया जा रहा है और पूरे मध्य प्रदेश को जो है एक तरह से हिलाकर रख दिया है। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव का कहना है कि स्थिति पर नियंत्रण पाने के लिए भारतीय सेना की मदद ली जाएगी। हेलीकॉप्टर्स के जरिए सेना से मदद भी मांगी जा चुकी है और तत्काल राहत और बचाव कार्यों को लेकर जरूरी दिशा निर्देश दिए जा चुके हैं। हरदा में मचा है हाहाकार क्योंकि पटाखा फैक्ट्री में लग गई है भीषण आग। अब तक सात लोगों की मौत की पुष्टि जो है हरदा जिला प्रशासन ने कर दी है, जबकि सौ से ज्यादा लोगों के घायल होने की खबर फिलहाल मिल रही है। बड़ी खबर है जिसे आप MP News TV के जरिए देख पा रहे हैं और एमपी पॉडकास्ट के जरिए सुन पा रहे हैं।